नमस्ते दोस्तों, कहा जाता है कि जिंदगी एक खेल है, यदि तुम इसे खिलाड़ी की तरह खेलते हो तो जीत सकते हो, लेकिन यदि दर्शक की तरह देखते हो तो सिर्फ ताली बजा सकते हो या दुखी हो सकते हो, पर जीत नहीं सकते। यहाँ पे सिर्फ एक ही बात कहा जाता है कि जीवन में किसी भी सिचुएशन को हल्के में नहीं लेना चाहिए, ठीक, हमेशा तैयार रहना चाहिए किसी भी परेशानी से निपटने के लिए। इसलिए कहा जाता है कि आपको खेल में हमेशा शामिल होना जरूरी है, दूर से देखकर खेल का स्थिति को आप परख नहीं सकते हैं, ठीक है। इसी के लिए कड़ी मेहनत की आवश्यकता होती है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, कोई भी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए। तो आइए इसी सुविचार से हम लोग आज के डिस्कशन को शुरू करते हैं। आज का डेट है 1 दिसंबर 2023 और अभी हम डिस्कस करेंगे The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हिंदी में। तो सबसे पहले आज एक वर्ल्ड लोकेशन हम लोग डिस्कस करेंगे जो सोमालिया। सोमालिया इसलिए न्यूज में था क्योंकि यहाँ बहुत ही भयानक स्तर पे बाढ़ आई है, बहुत ही गंभीर स्थिति है बाढ़ के कारण वहाँ पे सोमालिया में, ठीक है। इसी कारण हम लोग सोमालिया का लोकेशन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे सोमालिया की जो राजधानी है मोगाडिशु। सोमालिया कहाँ है? अफ्रीकन कंटिनेंट में, ठीक है, ईस्टर्न पार्ट में है, ठीक है। इस तरह का लोकेशन है वहाँ पे सोमालिया का, जिसके उत्तर पश्चिम में जिबूती है, उसके बाद केनिया है दक्षिण पश्चिम में, उत्तर में अदन की खाड़ी है। सभी को हम लोग मैप में देख लेंगे। उसके बाद जो दो इसकी प्रमुख नदियां हैं, जुबा और शबेले, इन दोनों के भी बारे में पढ़ लेंगे, जो दोनों इथियोपिया से लेकर हिंद महासागर तक बहती है, हिंद महासागर में गिरती है, ठीक है, जो देश के दक्षिणी भाग को काटती है और दोनों नदियां प्रवाह में बड़े मौसमी बदलाव का भी अनुभव करती है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पहाड़ों को भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला आर्टिकल है, समुद्री व्यवस्थाओं के बीच नौसेना अपने सबसे बड़े नौसैनिक अभियान के लिए तैयार है। मिलान एक्सरसाइज 2024 को फरवरी में होने वाला है विशाखापत्तनम में, ठीक है। इसी के लिए यह इंपॉर्टेंस रखता है। हम लोग हर एक चीज को विस्तार से पढ़ेंगे कि जो मिलान एक्सरसाइज है वो कब से शुरू हुआ और ये किन किन देशों के बीच लड़ा जाता है, ठीक है। अभी विशाखापत्तनम में किया जाएगा, तो इसी के लिए इंपॉर्टेंस रखता है। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, इसरो का कहना है कि एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट भारत जो है वो लॉन्च करने के लिए तैयार है। तो इसको हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। ये जो है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट, इसके हर एक फीचर्स को अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है, कि ये क्यों इंपॉर्टेंस है, इसे लॉन्च करने से क्या फायदे होंगे। जैसे कि इसको ही कहा जाता है एक्सपोसैट, ठीक है, एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट, इसी का फुल फॉर्म है। और ये किसके द्वारा किया जा रहा है? इसरो प्लस आरआरआई, मतलब कि रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो ये दोनों संयुक्त रूप से एक्सपोसैट का निर्माण कर रहे हैं, जिसे कहा जाता है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट। ठीक है, तो इसके बारे में पढ़ लेंगे क्यों इसको लॉन्च करने की बात की जा रही है, इसकी क्या महत्ता है, सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है, सारी चीज़ को डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद अगला आर्टिकल जो है, अभी पांच राज्यों में चुनाव चल रहा है, तो यहाँ पे लगातार ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल की बातें चल रही है। तो इसको हम लोग बारीकियों को समझेंगे कि ओपिनियन पोल होता क्या है और एग्जिट पोल होता क्या है। अभी पांच राज्यों में जो चुनाव चल रहा है, कहाँ कहाँ चल रहा है, मिजोरम, छत्तीसगढ़, एमपी, राजस्थान, तेलंगाना, इन पांच राज्यों में अभी इलेक्शन चल रहा है। तीन दिसंबर को इनका जो है वो रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। ठीक है, तो अभी इलेक्शन कमीशन ने हिमाचल प्रदेश और गुजरात इलेक्शन में उससे पहले एग्जिट पोल पर रोक लगा दिया था। तो इसी के लिए ये महत्व रखता है कि ओपिनियन पोल होता क्या है और एग्जिट पोल होता क्या है, इन दोनों चीज़ों को विस्तार से पढ़ लेंगे और क्या-क्या विधियों में इसके निर्माण के लिए नए-नए नियम बनाए गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक वर्ल्ड लोकेशन हम लोग डिस्कस करेंगे, सोमालिया। तो सोमालिया जो है ये आधिकारिक तौर पर संघीय गणराज्य सोमालिया कहा जाता है, जिसे पूर्व में सोमाली लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में जाना जाता था, जो अफ्रीका के पूर्वी किनारे पर स्थित है। ठीक है, इसके उत्तर पश्चिम में जिबूती, दक्षिण पश्चिम में केन्या और उत्तर में अदन की खाड़ी है। वहीं पूरब में अगर देखा जाए तो हिंद महासागर और पश्चिम में इथोपिया भी स्थित है। सोमालिया के लिए जो प्रमुख जल संसाधन है वो है दो बारहमासी नदियां। याद रखिएगा बारहमासी नदियां कहा जा रहा है, तो ये किसी न किसी पहाड़ से निकलती होगी, ठीक है, क्योंकि ये बारह मास उसका जल स्तर जो होता है वो सूखता नहीं है। तो ये दो नदियां हैं, जुबा और शबेले, जो दोनों जो है वो इथियोपिया से लेकर हिंद महासागर में गिरती है, जो देश के दक्षिणी भाग को काटती है। और दोनों नदियां जो है प्रवाह में बड़े मौसमी बदलाव का भी अनुभव करती है, लेकिन कभी भी पूरी तरह से सूखती नहीं है। ठीक है, याद रखिएगा। सोमालिया में सत्रह सौ पचपन नामित पहाड़ हैं, जिसमें सबसे ऊंची चोटी जो है वो सिम्बिरिश है। इन दोनों चीजों को हम लोग फिगर में देख लेंगे। और सबसे प्रमुख पर्वत जो है कारकूर है। तो सबसे पहले सोमालिया कहाँ है, तो पहले अफ्रीकन कंटिनेंट में देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे सोमालिया देख सकते हैं, ये ईस्टर्न पार्ट में है। ठीक है, यहाँ पे रेड सी है और ये देख सकते हैं कि ये जो है सोमालिया यहाँ से इक्वेटर भी गुजरता है, देख सकते हैं इस फिगर में भी इसके साउदर्न पार्ट से इक्वेटर गुजर रहा है। ठीक है, अब इसकी राजधानी जो है मोगादिशु है, ये भी ईस्टर्न पार्ट में ही, कोस्टल एरिया में ही। मोस्टली हम लोग देखते भी हैं कि जितने भी बड़े-बड़े कंट्रीज हैं या छोटे कंट्री भी जहाँ पे कोस्टल से उसका अगर जुड़ाव है तो मोस्टली जो कैपिटल्स होते हैं वो कोस्ट पे ही होते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा विकास जो होता है वहीं से होता है, वो विदेशी व्यापार से जुड़े होते हैं। ठीक है, तो इसी के लिए ये इंपॉर्टेंस रखता है। अब देख लेते हैं इसके चारों तरफ जो जो कंट्रीज हैं। ठीक है, इथोपिया हो गया, जिबूती हो गया, इरिट्रिया हो गया, ठीक है, और इस साइड गल्फ ऑफ अदान हो गया इसके नॉर्थ में, और, और इसके ईस्टर्न साइड में हिंद महासागर है। ठीक है, और इसके साउथ में केनिया है। और यहाँ पे दो रिवर जो हम लोगों ने बात किया था, शेबेले रिवर और जुबा रिवर यहाँ पे है। और यहाँ देख सकते हैं कारकार जो है प्रमुख पर्वत है और सबसे ऊंची चोटी जो है सिम्बिरिश है, ठीक है। तो हर एक चीज को हम लोग डिस्कस कर लिए। मेनली है जो लोकेशन है बहुत महत्वपूर्ण है और ये याद रखिएगा ये इक्वेटर से गुजरता है, मतलब कि इस देश से इक्वेटर गुजरती है। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। हम लोग डिस्कस करेंगे इंडियन नेवी मिलान एक्सरसाइज 2024 जो कि फरवरी 2024 में विशाखापट्टनम में आयोजित होने वाला है। तो इसके बारे में भी हम लोग कुछ बारीकियों से पढ़ लेते हैं। जैसे कि अभी वैश्विक स्तर पर देखा जा सकता है कि बहुत जगह अनेक प्रकार के संघर्ष चलाए जा रहे हैं, जैसे कि आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच संघर्ष चल रहा है, रूस और यूक्रेन के बीच में संघर्ष चल रहा है, हमास और इसराइल के बीच में संघर्ष चल रहा है। तो इसी के कारण इस तरह की लड़ाई में अब कई ताकतवर देश भी किसी न किसी को सपोर्ट कर रहे हैं। इसी के मद्देनजर अब हमारी जो सेना है वो अपनी ताकत को प्रदर्शित करने के लिए वैश्विक स्तर पर इंडियन नेवी साल 2024 के फरवरी में ऑपरेशन मिलाप की शुरुआत करेगा। अरब सागर के साथ ही हिंद महासागर और प्रशांत क्षेत्र, जहां पे चीन जो है लगातार अपनी मनमानी करता जा रहा है, विस्तारवादी अप्रोच अपनाता जा रहा है, लेकिन हमारी सेना हर समय उसे उसकी औकात से रूबरू करा देती है। इसी के लिए भारत जो है अपना नेवी को प्रदर्शित करना चाह रहा है कि इसका स्ट्रेंथ क्या है, इसकी मजबूती क्या है। अब एक बार फिर हमारी सेना जो है दुनिया को अपनी ताकत दिखाने के लिए तैयार है। साल 2024 के फरवरी में आयोजित होने वाला नौ दिवसीय, याद रखिएगा ये नौ दिवसीय एक्सरसाइज है और नौसेना का यह युद्ध अभ्यास में हमारी इंडियन नेवी अपनी बढ़ती समुद्री शक्ति को प्रदर्शित करेगी। 2024 के फरवरी में 19 से लेकर 27 फरवरी तक विशाखापत्तनम में आयोजित होगा ये मिलान अभ्यास, ठीक है। इसमें लगभग सभी इंपॉर्टेंट कंट्रीज भाग लेंगे, जैसे अमेरिका हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, बांग्लादेश, दक्षिण कोरिया, वियतनाम, इंडोनेशिया, ठीक है, मलेशिया समेत दूसरे देशों की नौसेनाएं भी शामिल होगी। मिलान एक द्विवार्षिक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है जिसकी शुरुआत जो है उन्नीस सौ पंचानवे में अंडमान और निकोबार क्षेत्र में भारतीय नौसेना द्वारा किया गया था। उन्नीस सौ पंचानवे के संस्करण में केवल चार देश थे, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड की भागीदारी के साथ शुरू हुआ था यह अभ्यास। परंतु मूल रूप से भारत की जो मिलन नौसैनिक अभ्यास शुरू करने का जो लक्ष्य है वो लुक ईस्ट पॉलिसी के अनुरूप कल्पना करना है और मिलन ने अपने आने वाले वर्षों में एक्ट ईस्ट पॉलिसी, ये दोनों में बहुत ही अंतर है। पहले लुक ईस्ट पॉलिसी था, उसी को एक्सटेंड करके एक्ट ईस्ट पॉलिसी किया गया है, ठीक है। और क्षेत्र में सभी के लिए सुरक्षा और विकास पहल के साथ विस्तार किया गया है ताकि पश्चिमी आईओआर में द्वीप क्षेत्रों की भागीदारी को भी शामिल किया जा सके। द्वीपीय देश जितने भी हैं उनको भी शामिल किया जा सके, क्योंकि जितने भी कोस्टल कंट्रीज होते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा खतरा रहता है, समुद्री खतरा। इसी के कारण अपने नौसेना को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करने के लिए ये सभी देश एकजुट हो रहे हैं। और मैत्रीपूर्ण नौसेनाओं के बीच जो जितने भी प्रोफेशनल हैं वो बहुत अच्छे से इस क्षेत्र में बातचीत करेंगे। अगर किसी के भी नौसेना में कोई समस्या है या उसको अपडेट करने की बात की जा रही है तो वहाँ पे लोग एक दूसरे का मदद करेंगे। इसी के माध्यम से परिचालन कौशल को जितने भी स्किल्स होते हैं उसको और बेहतर किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद सर्वोत्तम प्रथाएं, जितने भी नवीन तकनीक हैं उसको भी उपयोग किए जाएंगे और अनेक प्रकार के नए नए सिस्टम्स का उपयोग किया जाएगा, ठीक है, जिससे कि समुद्री क्षेत्र में सैद्धांतिक शिक्षा को बढ़ावा मिलेगा और जो समुद्री सुरक्षा है उसको भी सुनिश्चित करने में ये सभी देश सक्षम हो पाएंगे, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा मिलान नौसैनिक अभ्यास के बारे में। अब बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे कहा जाता है India set to launch X-ray polarimeter satellite. यहाँ पे इसरो के द्वारा कहा जा रहा है, मतलब कि भारत जो है एक्सपोसैट, इसी को कहा जाता है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट, इसी को लॉन्च करने के लिए इसरो जो है वो तैयार है। तो ये किसके द्वारा बनाया गया है? ISRO plus R R I. R R I का मतलब क्या होता है? रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट। अभी शुरुआत में भी मैंने बताया था, तो ये दोनों जरूर याद रखिएगा, दोनों का ज्वाइंट ऑपरेशन है ये। जैसे कि यहाँ पे कहा जाता है, सबसे पहले देख लेते हैं एक्सपोसैट होता क्या है, ठीक है। तो एक्सपोसैट का मतलब होता है एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट। यह भारत का अग्रणी पोलारीमीटर मिशन है जिसका उद्देश्य है विषम परिस्थितियों में खगोलीय स्रोतों की विभिन्न गतिशीलता का अध्ययन करना। तो ये मुख्य उद्देश्य है। यह नासा के इमेजग एक्सरे पोलारीमेट्री एक्सप्लोरर के बाद एक्सरे का उपयोग करने वाला ये दूसरा पोलारीमेट्री मिशन है। ये भी याद रखिएगा, ये सेकेंड मिशन है, ठीक है, जिसे 2021 में लॉन्च किया गया था नासा के द्वारा और अभी वर्तमान समय में इंडिया में लॉन्च करने की तैयारी चल रही है, ठीक है। एक्सपोसैट इसरो और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स को भी देख लेते हैं, जैसे कि इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे to measure polarisation of X-ray photons, ठीक है। उसके बाद मिशन लाइफ 5 ईयर, तो ये कुछ चीज़ें जो हैं जो इसके मेन ऑब्जेक्टिव हैं। आगे देखते हैं, जैसे एक्सपोसैट के वैज्ञानिक पेलोड से हम क्या समझते हैं, तो एक्सपोसैट दो वैज्ञानिक पेलोड ले जाएगा, जिसमें एक्सरे में पोलारीमीटर उपकरण और एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपी और टाइमिंग पृथ्वी की निचली जो कक्षा होती है वहाँ पे उसके अध्ययन के लिए रखा जाएगा, ठीक है। तो ये दो पेलोड ले जाएगा। जैसे पॉलिक्स, पॉलिक्स क्या होता है, तो पेलोड खगोलीय स्रोत से उत्पन्न होने वाले 8 से 30 केवी फोटोन की माध्यम से एक्सरे ऊर्जा रेंज में ध्रुवीकरण की डिग्री और कोण जैसे पोलारिमेट्री मानदंडों को मापने में सक्षम होगा। इसी के लिए ये पॉलिक्स पेलोड है। और एस्पेक्ट्स क्या है, तो एस्पेक्ट्स पेलोड जो है वो एक्सरे फोटोन की 0.8 से 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा सीमा के भीतर मूल्यवान समय और स्पेक्ट्रोस्कोपिक जानकारी प्रदान करेगा। खगोलीय स्रोत को समझने का क्या महत्व है, ठीक है, इसी के लिए एक्सपोसेट को लॉन्च करने की बात की जा रही है, जिसमें पोलारीमेट्री माप विभिन्न खगोलीय स्रोतों से उत्सर्जन प्रक्रियाओं को समझने के लिए एक उत्कृष्ट निदान उपकरण प्रदान करेगा। ब्लैक होल, न्यूट्रॉन तारे, सक्रिय गैलेक्टिक नाभिक, उसके बाद पल्सर पवन निहारिका सहित खगोलीय स्रोत, ठीक है, उसके बाद जटिल उत्सर्जन तंत्र भी प्रस्तुत करेगा जो वर्तमान समय को चुनौती देता है। उसके, उसके बाद स्पेक्ट्रोस्कोपिक और समय माप के साथ पोलारीमेट्रिक अवलोकन को जोड़कर शोधकर्ताओं ने खगोलीय उत्सर्जन प्रक्रियाओं की वर्तमान समझ की सीमाओं पर काबू पाने का अनुमान लगाएगा। तो इसी संबंधित एक क्वेश्चन दिया गया है जिसको आप लोग जरूर कीजिए अभी। तो क्वेश्चन में ये कहा जाता है कि एक्सरे पोलारीमीटर सैटेलाइट जो है वो ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का अध्ययन करने के लिए एक नियोजित अंतरिक्ष वेधशाला है। निम्नलिखित में से किस एजेंसी द्वारा इसे लॉन्च किया गया? तो इसका ऑप्शन है option A ISRO, option B NASA, option C JAXA, option D A और बी। एक्सपोसेट जो है वो इसे लॉन्च किया जा रहा है इसरो के द्वारा, ठीक है। अभी हर एक चीज को हम लोगों ने विस्तार से पढ़ा। तो एक्सरे पोलारीमीटर जो है उपग्रह ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का अध्ययन करने के लिए एक नियोजित अंतरिक्ष वेधशाला है। इसे अभी वर्तमान समय में जल्द ही लॉन्च किया जाएगा और लगभग पांच वर्ष तक का सेवा प्राप्त करने की योजना है। दूरबीन का विकास जो है वो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और अभी हम लोगों ने बहुत बार इस चीज को बात कर लिया है, ठीक है, इसरो और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो ये था पूरा का पूरा एक्सपोसेट। जो भी समस्या हो कमेंट करें। उसके बाद जो अगला आर्टिकल है इसमें मेनली कहा जाता है कि अभी हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने क्यों लगाई हिमाचल प्रदेश और गुजरात इलेक्शन से पहले एग्जिट पोल पर रोक। तो यहाँ पे हम लोग मेनली पढ़ेंगे एग्जिट पोल क्या होता है और ओपिनियन पोल क्या होता है, क्योंकि अभी वर्तमान समय में पांच राज्यों में इलेक्शन चल रहा है। आप देख सकते हैं मिजोरम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना, ठीक है। सीट्स याद रखने की जरूरत नहीं है और इसका जो रिजल्ट अनाउंस होगा वो तीन दिसंबर को अनाउंस होगा। तो इसी के बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं कि एग्जिट पोल क्या होता है और ओपिनियन पोल क्या होता है। तो ओपिनियन पोल मुख्यतः जो होता है वो चुनाव संबंधी कई मुद्दों पर मतदाताओं के विचार जानने के लिए किए जाने वाला एक चुनाव पूर्व सर्वेक्षण है, ठीक है।
चुनाव पूर्व सर्वेक्षण है, ओपिनियन पोल। दूसरी ओर एग्जिट पोल जो होता है वो लोगों द्वारा मतदान करने के तुरंत बाद, तो सबसे बड़ी चीज यहाँ पे डिफरेंस देख सकते हैं ओपिनियन, ठीक है, जो चुनाव से पहले होता है, और एग्जिट, एग्जिट मतलब अब आपके हाथ में कुछ नहीं है, वोटिंग हो चुका है, उसके तुरंत बाद आयोजित किया जाता है और राजनीतिक दलों और उनके उम्मीदवारों के लिए समर्थन का आकलन करता है। तो चुनाव आयोग इन ये जो पोल्स निकाले जाते हैं इसके विरुद्ध क्यों है? तो दोनों प्रकार के पोल जो हैं वो विवादास्पद हो सकते हैं यदि इन्हें संचालित करने के लिए एजेंसियों को पक्षपातपूर्ण माना जाए। इन सर्वेक्षणों के अनुमान, प्रश्नों की पसंद, शब्दों और समय और निकाले गए नमूनों की प्रकृति, जो सर्वे किया जाता है उसकी प्रकृति से प्रभावित होता है, इसलिए ये कहीं ना कहीं पक्षपातपूर्ण होता है और मोस्टली समय देखा जाता है कि ये रूलिंग पार्टी की ओर झुकाव ही रखता है। अभी भी देख सकते हैं, जैसे राजस्थान का ही कल देखा जा रहा था एग्जिट पोल, तो उसमें भी बहुत सी चीजें, बहुत से जो न्यूज चैनल हैं वो रूलिंग पार्टी की ओर ज्यादा झुकाव रखते हैं, ठीक है। अगर 10 न्यूज चैनल को आप एक समय में देख लेते हैं तो उसमें कम से कम पाएंगे कि 6 जो न्यूज चैनल हैं वो रूलिंग पार्टी को कहीं ना कहीं झुकाव के रूप में दिखा रहे हैं। तो राजनीतिक दल अक्सर आरोप लगाते हैं कि कई ओपिनियन और एग्जिट पोल उनके प्रतिद्वंद्वियों द्वारा प्रेरित और प्रायोजित होता है, ठीक है, स्पॉन्सर्ड होता है, और जनता की भावनाओं या विचारों को प्रतिबिंबित करने के बजाय लंबे चुनाव में मतदाताओं द्वारा चुने गए विकल्पों पर विकृत प्रभाव डालता है, ठीक है। उसके बाद इसके वैधानिक समर्थन क्या है? तो शीर्ष अदालत की संविधान पीठ ने उन्नीस सौ निन्यानवे में कहा था कि चुनाव आयोग वैधानिक मंजूरी के अभाव में ऐसे चुनाव पर, मतलब ये चुनाव नहीं है, ये पोल है, ठीक है, ऐसे पोल पर प्रतिबंध लगाने के लिए कोई दिशा निर्देश लागू नहीं कर सकता है, ठीक है। उन्नीस सौ निन्यानवे में ऐसा कहा गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। उसके बाद 2004 में चुनाव आयोग ने कानून मंत्रालय से संपर्क किया और आयोग द्वारा निर्दिष्ट अवधि के दौरान एग्जिट और ओपिनियन पोल दोनों पर प्रतिबंध लगाने के लिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम में संशोधन की मांग की, आरपीए एक्ट, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट। उसके बाद फरवरी 2010 में आरपीए में धारा 126 ए की शुरुआत के माध्यम से केवल एग्जिट पोल पर प्रतिबंध लगाया गया, ठीक है। अभी हम लोगों ने पढ़ा एग्जिट पोल मतलब कि चुनाव के बाद और ओपिनियन पोल मतलब कि चुनाव से पहले। उसके बाद नवंबर 2013 में चुनाव आयोग ने चुनाव पूर्व जनमत सर्वेक्षण को चुनाव की अधिसूचना की तारीख से लेकर मतदान के अंत तक प्रतिबंधित करने की अपनी मांग को पुनर्जीवित करने के लिए राजनीतिक दलों के साथ परामर्श किया। तो यह सुझाव कानून मंत्रालय को भेजा गया था, लेकिन अभी तक इसका कोई कार्रवाई नहीं हुआ, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ एग्जिट पोल पे प्रतिबंध लगाए गए हैं, फिर भी तो न्यूज पे देखा ही जाता है लगातार एग्जिट पोल भी, ठीक है। उसके बाद वर्तमान आदेश क्या है? तो चुनाव आयोग द्वारा जिला चुनाव अधिकारियों को आईपीसी की धारा 188 के तहत आपराधिक मामला दर्ज करने का भी निर्देश दिया गया है, यानी लोक सेवक द्वारा विधिवत आदेश की अवज्ञा के लिए। उसके बाद यह एक संज्ञेय अपराध है, इसलिए कहा जाता है कि ऑनलाइन संपादन की गिरफ्तारी हो सकती है अगर इस तरह का एग्जिट पोल प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है।
उसके बाद विश्व में इसके क्या मानक हैं एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल का, तो यूरोपियन संघ के 16 देशों में जनमत सर्वेक्षण की रिपोर्टिंग पर प्रतिबंध लगा हुआ है। प्रतिबंध की समय सीमा पूरे एक महीने से लेकर मतदान दिवस से लेकर 24 घंटे तक रहता है। वहीं इटली में, स्लोवाकिया में और लग्जमबर्ग में 7 दिन से ज़्यादा का प्रतिबंध लगा हुआ है। वहीं फ्रांस में अगर देखा जाए तो फ्रांस का प्रतिबंध मतदान के दिन से 24 घंटे पहले तक लगा हुआ रहता है। उसके बाद यूके, इंग्लैंड में ओपिनियन पोल के नतीजे प्रकाशित करने पर कोई भी प्रतिबंध नहीं है। हालांकि मतदान खत्म होने पर एग्जिट पोल के नतीजे प्रकाशित करने का बैन किया गया है, ठीक है, करने का प्रतिबंध लगाया गया है। उसके बाद अमेरिका में जनमत सर्वेक्षणों की मीडिया कवरेज को चुनाव में स्वतंत्र भाषण का एक अभिन्न अंग माना गया है और किसी भी समय प्रकाशन की अनुमति, यहाँ पे कोई भी प्रतिबंध नहीं है अमेरिका में, ठीक है, चाहे वो एग्जिट पोल हो या फिर ओपिनियन पोल। एकमात्र प्रतिबंध जो मौजूद है चुनाव के दिन मतदान समाप्त होने से पहले एग्जिट पोल के संभावित परिणामों की रिपोर्ट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये एकमात्र जो है प्रतिबंध लगाया गया है यूएसए में, और वह है जो चुनाव कराने वाले समाचार संगठन स्वेच्छा से खुद पर लगाते हैं, ठीक है। ये भी कोई प्रतिबंध सरकार के द्वारा नहीं लगाया गया है, स्वेच्छा से जो न्यूज चलाने वाले लोग हैं वे खुद लगाते हैं। तो ये थे आज के कुछ important articles. Mainly the Hindu में आज ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे नहीं UPSC के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए, ठीक है। तो इसी के लिए जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.